मैं कुंदन आप सभी का Sahitya ganga चैनल में पुनः स्वागत करता हूं। आज हम प्रस्तुत हुए हैं उषा प्रियंवदा जी की बहुचर्चित कहानी वापसी लेकर के। इस कहानी का हम लोग साहित्यिक समीक्षा देखेंगे। साहित्यिक समीक्षा में ही किसी भी कहानी का कथा वस्तु, सारांश अथवा कथानक आता है। इसके अलावा इस कहानी के मुख्य पात्र गजाधर बाबू का चरित्र चित्रण भी देखेंगे और साथ में हम कहानी की विशेषता पे भी प्रकाश डालेंगे। तो आइए सबसे पहले कहानीकार उषा प्रियंवदा जी और उनकी कहानी वापसी के बारे में संक्षिप्त चर्चा कर लिया जाए। उषा प्रियंवदा जी एक प्रवासी भारतीय हैं जो अमेरिका में भी रहती हैं और इनकी हिंदी भाषा पे अच्छी पकड़ है। आप कहानी को सुनेंगे अथवा अपने से पढ़ेंगे तो भी आपको इनकी कहानी में कोई कठिन शब्द नहीं दिखाई देंगे। इसका कारण यह भी हो सकता है कि वह कानपुर की रहने वाली हैं, जिसके कारण उनकी हिंदी सशक्त है। वापसी कहानी का प्रकाशन वर्ष 1960 है। उषा प्रियंवदा जी का रचना संसार वस्तु और शिल्प में नएपन को हमेशा रेखांकित करता है और वापसी कहानी में भी यही है। यह कहानी मानवीय संबंधों की आत्मीयता का आधार, आज जीवन की बदलती परिस्थितियों में बदलती हुई वास्तविकता का रचनात्मक साक्षात्कार है। कहानी में आदर्शवादी रूमानियत से यथार्थवाद की ओर अग्रसर होने का द्वंद्व है। तो आइए अब कहानी के समीक्षा की तरफ आगे चला जाए। कहानी के समीक्षा के क्रम में हम सबसे पहले वातावरण देखेंगे, उसके बाद कथानक यानी सारांश अथवा कथावस्तु और साथ में पात्र परिचय भी देखेंगे। इसके बाद कथोपकथन यानी वार्तालाप की चर्चा करेंगे, किस तरह के शब्द आए हुए हैं, और फिर भाषा शैली और उसके बाद अंत में उद्देश्य को देखेंगे। इस प्रकार से यह कहानी की साहित्यिक समीक्षा पूरी होगी। तो आइए साहित्यिक समीक्षा के पहले बिंदु वातावरण की चर्चा करते हैं। कहानी का कथानक मध्यम वर्ग पर आधारित है, इसलिए उषा जी ने मध्यम वर्गीय परिवार के वातावरण को यहाँ पर उभारा है। आज प्रायः हम मध्यम वर्गीय परिवार में तनाव देखते हैं। पुराने लोग नई मान्यताओं को स्वीकार करने के पक्ष में नहीं होते हैं और न नए लोग प्राचीन मान्यताओं को स्वीकार करने के पक्ष में होते हैं और नहीं वह स्वीकार कर पाते हैं। फलतः नूतन एवं पुरातन मान्यताओं में संघर्ष होता है और इन दोनों मान्यताओं के समर्थकों के बीच एक खाई उत्पन्न हो जाती है, विरोध उत्पन्न हो जाता है। इसीलिए आज के समाज में परिवार टूटता जा रहा है।
संपूर्ण कहानी को ऐसे ही वातावरण में ढाला गया है और कहानी पढ़ने के बाद आपको यही वातावरण का एहसास होगा। आइए अब अगले बिंदु कथा वस्तु अर्थात कथानक या सारांश की तरफ आगे बढ़ते हैं और साथ में पात्र परिचय को भी देखते चलते हैं, जिससे समझने में आसानी होगी। इस कहानी का प्रमुख पात्र गजाधर बाबू हैं, जो रेलवे में नौकरी करते हैं। फिर उनका नौकर गणेशी है, जो वहीं क्वार्टर पे रहता है। अगला पात्र गजाधर बाबू की पत्नी है, उनका बड़ा लड़का अमर है और छोटा लड़का नरेंद्र है, उनकी छोटी लड़की बसंती है और एक बहू है जो अमर की पत्नी है। इसके बाद अंत में आता है घर का नौकर। वैसे इस नौकर का कहीं संवाद नहीं दिखाया गया है, फिर भी हमने इसे पात्र में रखा है ताकि आपकी जानकारी स्पष्ट हो। कहानी की शुरुआत गजाधर बाबू के कमरे से होती है, जहां पर वह सामान पैक कर रहे हैं और उनकी मदद उनका नौकर गणेशी कर रहा है। गजाधर बाबू चलने के लिए तैयार हो जाते हैं। रेलवे क्वार्टर का वह कमरा जिसमें उन्होंने कितने वर्ष बिताए थे, उनका सामान हट जाने से कुरूप और नग्न लग रहा था। लेकिन गजाधर बाबू के अंदर अपने घर जाने की खुशी में यह सब उन्हें नहीं समझ में आया, इतना अनुचित नहीं दिख रहा था, क्योंकि आज वह 35 साल की नौकरी के बाद रिटायर होकर के घर जा रहे थे। उन्होंने बहुत सारे परिवार के लिए संघर्ष किए और परिवार के लिए उन्होंने बहुत सारी अपनी कुर्बानियां दी हैं जो आम आदमी देता है। वह खुश हैं कि अब कम से कम अपने परिवार में जाएंगे, वहाँ पर खुशी से सबके साथ प्रेम से रह पाएंगे। मेरे बच्चे मुझसे बहुत प्रेम करते हैं, पत्नी भी उतना ही प्रेम करती है। और गजाधर बाबू और उनकी पत्नी के प्रेम को भी यहाँ पे उषा जी ने दर्शाया है। कहानी आगे बढ़ती है। गजाधर बाबू अपने घर पहुँचते हैं और उनके घर में उनकी पत्नी के अलावा उनके चार बच्चे हैं, जिसमें से दो बच्चों की शादी हो गई है। एक बिटिया है उनकी जिसका नाम कांति है, उसकी भी शादी हो गई है, वो अपने घर में है। इस कहानी में उसकी चर्चा नहीं होती है। बाकी बचे हैं तीन, अमर जिसकी शादी हो गई है, दूसरा लड़का है नरेंद्र और तीसरा लड़की उनकी बसंती है। इनके बच्चों के अलावा उनकी बहू और अंत में एक नौकर है जिसका इस कहानी में बस नाम का जिक्र है, लेकिन संवाद कहीं नहीं है, कहीं वह बातचीत करता हुआ नहीं दिखाई देता है। इस हिसाब से भी देखा जाए तो कहानी भी थोड़ी छोटी है। आइए अब कहानी में आगे की तरफ देखा जाए कि घर पहुंचने के बाद होता क्या है। वह घर पहुंचने के बाद अपना देखते हैं कि उनका छोटा लड़का नरेंद्र और बसंती आपस में मस्ती कर रहे हैं, खेल रहे हैं। नरेंद्र और बसंती का व्यवहार आज के विश्वविद्यालय में पढ़ने वाले बच्चों की तरह ही है। ये लोग एकदम स्वच्छंद हैं। घर पहुंचने के बाद वह यही देखते हैं कि उनकी पत्नी पहले भी घर के कामों में लगी रहती थी, आज भी लगी रहती है। साथ में कभी-कभी बहू भी लग करके काम में हाथ बटा दे रही है। वह अपने हिसाब से घर को चलाने की कोशिश करते हैं। बहू को कहते हैं कि तुम काम में मदद करो, बिटिया को कहते हैं कि बसंती तुम भी काम में मदद करो, परंतु बसंती को अपने पिताजी की यह बात अच्छी नहीं लगती है। वह नाराज हो जाती है, उनसे बात नहीं करती है। गजाधर बाबू का मकान छोटा है, जिसके कारण वह अपने घर में जो गेस्ट रूम है उसी में पड़े हुए हैं, उसी में लेट रहे हैं और उनके कुछ संवाद यहाँ पत्नी के साथ दिखाए गए हैं जो नॉर्मल उस उम्र के पति पत्नियों के होते हैं, जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी की लेकर के बातें करते हैं। फिर गजाधर बाबू को धीरे धीरे यह एहसास होने लगता है कि मैं जो आया था जिस खुशी में, वह खुशी कहीं ना कहीं थोड़ी कम दिखाई दे रही है। वह उत्साह केवल मेरे अंदर ही था, मेरे परिवार के बाकी सदस्यों में मेरे प्रति नहीं है। और तभी अचानक उनकी पत्नी उनसे कहती है कि बड़ा लड़का अमर और बहू घर से जाना चाहते हैं। यह गजाधर बाबू के लिए एक सदमा की तरह होता है। वह अपनी पत्नी को मना करते हैं कि उसे उन्हें मना करो कि अभी वह जल्दीबाजी न करें। और फिर अपनी पत्नी से कारण पूछते हैं तो उनको पता लगता है कि जिस रूम में वह रह रहे हैं उसके कारण किसी का घर में आना जाना बंद हो गया है और वो लोग कहीं ना कहीं घुटन महसूस कर रहे हैं। वह यह भी बताती है कि अमर के दोस्त उस रूम में आकर के रहते थे और अंदर से चाय पानी भी जाता रहता था। यहाँ पर गजाधर बाबू को यह एहसास होने लगता है कि नहीं, मुझे इस रूम को छोड़ देना चाहिए। फिर वह अपने पत्नी के उस छोटे रूम में चले जाते हैं जहाँ पर सारे गृहस्थी के सामान पड़े रहते हैं और साथ में उनकी लड़की बसंती के भी कपड़े इधर उधर फेंके रहते हैं। उस छोटे से रूम में गजाधर बाबू शांति से पड़े रहते हैं, लेकिन अंदर से उनको बेचैनी हो रही है। यहाँ पर इस कहानी में एक पैराग्राफ हम पढ़ करके आपको बताते हैं, उससे बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। गजाधर बाबू ने आहत दृष्टि से पत्नी को देखा। उन्होंने अनुभव किया कि वह पत्नी व बच्चों के लिए केवल धनोपार्जन के निमित्त मात्र हैं। जिस व्यक्ति के अस्तित्व से पत्नी मांग में सिंदूर डालने की अधिकारी है, समाज में उसकी प्रतिष्ठा है, उसके सामने वह दो वक्त की भोजन थाली रख देने से सारे कर्तव्यों से छुट्टी पा जाती है।
वह घी और चीनी के डिब्बों में इतनी रमी हुई है कि अब वह उसकी संपूर्ण दुनिया बन गई है। गजाधर बाबू उसके जीवन के केंद्र नहीं हो सकते। उन्हें तो अब बेटी की शादी के लिए भी उत्साह बुझ गया। किसी बात में हस्तक्षेप न करने के निश्चय के बाद उनका अस्तित्व उस वातावरण का एक भाग न बन सका। उनकी उपस्थिति उस घर में ऐसी असंगत लगने लगी थी जैसे सजी हुई बैठक में उनकी चरपाई थी। उनकी सारी खुशी एक गहरी उदासीनता में डूब गई। यह कहानी का केंद्रीय भाव है और इसके पहले की कहानी हमने बताया। इसके आगे कहानी में गजाधर बाबू को घर में अपने नौकर को देख करके और अपनी पत्नी की बातों को सुन करके उन्हें यह एहसास होने लगता है कि यह फिजूल खर्ची है, नौकर रखने की ज़रूरत क्या है। और उन्होंने पत्नी को पहले भी संकेत दे दिया है कि पहले जैसी तनख्वाह नहीं रही, पेंशन है, तनख्वाह से कम होती है और फिर वह उस नौकर को हिसाब करके निकाल देते हैं। घर में जैसे ही अमर दफ्तर से आता है, नौकर को पुकारने लगता है और अमर की पत्नी बोलती है, बाबूजी ने नौकर छुड़ा दिया। अमर पूछता है, क्यों? कहते हैं खर्चे बहुत है। यह वार्तालाप बहुत सीधा सा था, पर जिस टोन में बहू बोली, गजाधर बाबू को खटक गया। उस दिन जी भारी होने के कारण गजाधर बाबू टहलने भी नहीं गए। फिर गजाधर बाबू के छोटा बेटा नरेंद्र और लड़की बसंती आती है तो जैसे ही मालूम होता है कि बाबूजी ने घर से नौकर को निकाल दिया है तो बसंती का स्वर था, मैं कॉलेज भी जाऊं और लौटकर घर में झाड़ू भी लगाऊं, यह मेरे बस की बात नहीं है। और बच्चों की यह सब नाराज़गी देख करके गजाधर बाबू को यह लगने लगा कि अब इस घर में रहने का कोई फ़ायदा नहीं, वह चीज़ है ही नहीं घर में जिसके लिए मैं यहाँ खुशीपूर्वक आया था। और वह ठान लेते हैं मन ही मन कि अब मुझे फिर से इस घर को छोड़ के चला जाना चाहिए। गजाधर बाबू घर में आते हैं और अपनी पत्नी से कहते हैं कि मुझे सेठ रामजी मल की चीनी मिल में नौकरी मिल गई है, खाली बैठे रहने से तो चार पैसे घर में आए वही अच्छा है। उन्होंने तो पहले ही कहा था, मैंने ही मना कर दिया था। फिर कहते हैं, मैंने सोचा था कि बरसों तुम सबसे अलग रहने के बाद अवकाश पाकर परिवार के साथ रहूंगा। खैर परसों जाना है, तुम भी चलोगी? पत्नी बोलती है, मैं मैं चलूंगी तो यहाँ का क्या होगा, इतनी बड़ी गृहस्थी, फिर सयानी लड़की।
बात बीच में काटते हुए गजाधर बाबू कहते हैं, ठीक है, तुम यहीं रहो, मैंने तो ऐसे ही कहा था। और गहरे मौन में डूब जाते हैं। फिर कहानी अंत की तरफ आगे बढ़ाई है। अब गजाधर बाबू सामान पैक कर लिए हैं। उनका छोटा लड़का नरेंद्र बड़ी तत्परता से बिस्तर बांधा और रिक्शा बुला लाया है। गजाधर बाबू का टीन का बक्सा और पतला सा बिस्तर उस पर रख दिया गया। नाश्ते के लिए लड्डू और मठरी की डलिया भी उस पर रखा गया। गजाधर बाबू रिक्शे पर बैठ गए। दृष्टि उन्होंने अपने परिवार पर डाली, फिर दूसरी ओर देखने लगे। रिक्शा चल पड़ा। उनके जाने के बाद सब अंदर लौट आए और बहू ने अमर से पूछा, सिनेमा ले चलिएगा ना? बसंती ने भी उछल कर कहा, भैया हमें भी। गजाधर बाबू की पत्नी सीधे चौके में चली गई। बची हुई मठरियों को कटोरदान में रखकर अपने कमरे में ले आई और कनस्तर के पास रख दिया। फिर बाहर आकर कहा, अरे नरेंद्र, बाबूजी की चरपाई कमरे से निकाल दे, उसमें चलने तक की जगह नहीं है। इस प्रकार से यह कहानी खत्म हो जाती है। हम देखते हैं कि वापसी एक सामाजिक कहानी है। इसमें आदमी एकाकी जीवन, उसकी टूटन और उसके बिखराव की समस्या का जीवंत चित्र प्रस्तुत किया गया है। अब आइए इस कहानी के अगले बिंदु कथोपकथन यानी वार्तालाप की तरफ देखा जाए तो हम यही कहेंगे कि प्रस्तुत कहानी के संवाद चुस्त और संक्षिप्त हैं, सजीव हैं, स्वाभाविक हैं और पात्रानुकूल हैं। उनसे पात्रों की विशेषताओं को समझने में सहायता मिलती है और साथ ही वे कथानक को गति देते हुए भी प्रतीत होते हैं। गणेशी और गजाधर का एक संवाद देखिए। कभी कभी हम लोगों की भी खबर लेते रहिएगा, गणेशी बिस्तर में रस्सी बांधते हुए बोला। कभी कुछ जरूरत हो तो लिखना गणेशी, इस अगहन तक बिटिया की शादी कर दो। गणेशी ने अंगूछे के छोर में आंखें पोंछी और कहा, अब आप लोग सहारा न देंगे तो कौन देगा? आप यहाँ रहते तो शादी में कुछ हौसला रहता। अब आइए अगले बिंदु भाषा शैली देखते हैं। प्रियंवदा जी की भाषा सरल, स्वाभाविक एवं यथार्थ परक है। भाषा को स्वाभाविकता एवं यथार्थता प्रदान करने के लिए प्रियंवदा जी ने मुहावरों और स्थानीय बोली के शब्दों का भी प्रयोग किया है। साथ ही अंग्रेजी उर्दू के शब्द भी इस कहानी की भाषा को प्रभाव उत्पादक बनाने में अत्यंत सफल हुए हैं।
शब्दों को देखिए, जैसे उर्दू फारसी के शब्द ज़रूरत, लापरवाही, खुशामद आदि। अंग्रेजी के शब्द क्वार्टर, ड्यूटी, फ़िल्म, लेट आदि। ग्रामीण बोली के शब्द बिटिया, सौर, सीट पिटाई आदि। मुहावरे हौसला करना, सहारा देना, होश आना, घर में घुसे रहना आदि। अब इस कहानी के उद्देश्य को देखते हैं तो उद्देश्य को लेकर के हम यही कहेंगे कि मानव के सुख स्वप्न कभी सच्चे नहीं होते, वास्तविकता उनके सुख स्वप्नों को चूर चूर कर देती है। यही दिखाना इस कहानी का मूल कथ्य प्रतीत होता है। प्रियंवदा जी यह भी स्पष्ट करना चाहती हैं कि आज के परिवारों के विघटन का मूल कारण प्राचीन और नई मान्यताओं के प्रति और नई का प्राचीन मान्यताओं के प्रति सदृश नहीं होना है। इसी पारस्परिक विरोध के कारण ही आज परिवारों में विघटन की प्रक्रिया का जन्म हो रहा है। विघटन की यह प्रक्रिया केवल परिवारों तक ही सीमित नहीं, वरन सामाजिक स्तर तक पहुंच रही है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वापसी कहानी केवल एक व्यक्ति की अपने परिवार में वापसी नहीं है, वरन वह पुराने मूल्यों से वापसी है तथा एक नवीन दिशा की ओर उन्मुख होने की प्रेरणा है, एक नूतन मार्ग पर गतिशील होने का आह्वान है। अब हम इस कहानी के प्रमुख पात्र गजाधर बाबू की चारित्रिक विशेषताओं की भी संक्षिप्त रूप में चर्चा कर लेते हैं। इस कहानी में गजाधर बाबू व्यवहार कुशल हैं, उनके अंदर कल्पनाशीलता भी अच्छी है। गजाधर बाबू जीवन की कितनी मीठी कल्पनाओं में खोए रहते थे, अवकाश प्राप्ति के बाद उनका जीवन का क्या स्वरूप होगा, इसके संबंध में योजनाएं बनाते हम उन्हें देखते हैं। गजाधर बाबू के अंदर पारिवारिक सुख की कामना भी है, वह भावुक भी हैं और साथ में उनके अंदर स्वाभिमान भी है। गजाधर बाबू एक सीमा तक स्वाभिमानी भी है। घर आकर अपने स्वाभिमान पर ठेस लगते देख वे मर्माहत हो उठते हैं। इसके अलावा उनके अंदर सहनशीलता भी है और वह एक अनुशासन प्रिय व्यक्ति भी है। और अंत में जो वह काम करते हैं, चले जाते हैं, वह कहीं न कहीं उनकी बुद्धिमत्ता का भी परिचय है। इस कहानी की अगर विशेषताओं की बात किया जाए तो यह कहानी यथार्थ कहानी है, मध्यम वर्गीय परिवार की कहानी है, परंपरा और आधुनिकता का इस कहानी में जंग है, मध्यम वर्गीय नौकरी पेशा परिवार की समस्याओं को दर्शाया गया है। इसमें समाज में घटती संवेदना का भी बहुत अच्छा चित्रण हुआ है। अंत में निष्कर्षतः हम यही कहेंगे कि वापसी कहानी उषा जी की एक विशिष्ट रचना है जिसमें कहानी तत्वों का सफल निर्वाह हुआ है और यह कहानी आज के समाज की भी सच्चाई को दर्शाती है।
तो साथियों, आज की प्रस्तुति खत्म हुई। आपको अगर यह video पसंद आया हो तो इसे लाइक करना नहीं भूलिएगा और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो आपसे आग्रह होगा कि चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। इसी के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय वस्तु पर। तब तक के लिए जय हिंदी, जय भारत।